नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा. इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि काइमोमर्ज टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है? काइमोमर्ज टैबलेट को कैसे लेना चाहिए? और काइमोमर्ज टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं? और यह भी डिसकस करेंगे कि काइमोमर्ज टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए? काइमोमर्ज टैबलेट का उप्योग शरीर में दर्ध होने पर और सूजन को कम करने के लिए काइमोमर्ज टैबलेट का उप्योग किया जाता है यदि आपके शरीर पर कोई चोट लगने की वज़ा से सूजन आ गई है तो काइमोमर्ज टैबलेट दर्थ के साथ सूजन को भी कम करती है और कोई चोट लगने पर घाव को जल्दी ठीक करने में मदद करती है काइमोमर्ज टैबलेट का उप्योग शरीर की मासपेशियों में दर्थ होने पर, शरीर की हड्डियों वशरीर के जोरों में दर्थ होने पर, दातों में दर्थ होने पर, कमर में दर्थ होने पर, कान में दर्थ होने पर और गले में दर्थ होने पर आधी कंडिशन्स में काइ कायमोमर्ज टैबलेट का उप्योग किया जाता है कोई सर्जरी होने के बाद या कोई एक्सिडेंट होने के बाद घाव को जल्दी ठीक करने के लिए और सूजन को कम करने के लिए भी डॉक्तर कायमोमर्ज टैबलेट को लेने की सला दे सकता है दोस्तों अगर आपको वीडिय ना रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में काइमोमर्ज टैबलेट की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में काइमोमर्ज टैबलेट की वज़े से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं जैसे बदहजमी होना, पेट में दर्ध होना, पेट में जलन होना, कब्ज होना, उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, तवचा पर खुजली होना, तवचा पर रैशेस होना, भूप कम होना, दस्त होना और लिवर एंजाइम बढ़ सकते हैं. ज्यादा लंबे समय तक या ज्यादा डोज में काइमोमर्ज टैबलेट को लेने से किड्नी वर लिवर डैमेज हो सकती है और शरील में खून की कमी हो सकती है एलर्जिक रियेक्शन किसी को भी और किसी भी दवा से हो सकता है यदि आपको Chimomers Tablet को लेने के बाद सांस लेने में दिक्कत, मुह गले होठो या तवचा पर सूजन, वचा पर खुजली, वचा पर रैशिस या Chimomers Tablet को लेने के बाद एकदम से बुखार होता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि ये लक्षन Allergic Reaction के हो सकते हैं, और Allergic Reaction होने पर तुरंथ Medical Treatment की आवशक्ता होती है, अब हम डिसकस करेंगे की Chimomers Tablet को कैसे लेना recommended होता है, Chimomers Tablet को खाना खाने के बाद लेना recommended होता है, आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को Dr. Chimomers Tablet को द ही Chimomers Tablet को लेनी की सलाह दे सकते हैं, Chimomers Tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको Chimomers Tablet को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए, अब हम डि Kidney, Liver या दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर Chimomers Tablet को लेना recommended नहीं होता है, इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सलाह के बिना Chimomers Tablet को नहीं लेना चाहिए, लगातार दो सब्ता से अधिक Chimomers Tablet को लेना recommended नहीं है, इसलिए डॉक्तर की सलाह के बिना दो सब्ता से अधिक Chimomers Tablet को नहीं लेना चाहिए, Chimomers Tablet के साथ शराप का सेवन नहीं करना चाहिए, प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Chimomers Tablet का सेवन करना recommended नहीं है, इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Chimomers Tab टैबलेट को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका काइमोमर्ज टैबलेट से बंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।